आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं UPI Transaction Limit के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के video में हम बात करेंगे कि india का टॉप्स बैंक का डेली UPI Transaction Limit क्या है। तो दोस्तों video को पूरा देखें और अगर आप चैनल में नए हैं तो आगे भी ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों एनपीसीआई यानी national payments corporation of India के रिपोर्ट के मुताबिक लास्ट मंथ यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के ज़रिए छः सौ सत्तावन करोड़ का ट्रांजैक्शन किया गया है इंडिया में। और दोस्तों मंथ ऑन मंथ बेसिक के मुताबिक 4.6 परसेंट वैल्यू यूपीआई का बढ़ चुका है। तो दोस्तों ऐसे में हम लोगों को मालूम करना बिल्कुल भी ज़रूरी है कि इंडिया के टॉप्स बैंक का डेली UPI Transaction Limit क्या है। दोस्तों सबसे पहले हम लोग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो कि कंट्री का सबसे लार्जेस्ट बैंक है, वहाँ का UPI Transaction Limit जो है वो एक लाख रुपए है। जी हाँ दोस्तों, आप एक लाख रुपए डेली यूपीआई ट्रांजैक्शन कर सकते हो। वहाँ का डेली UPI Transaction Limit एक लाख रुपए है। इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग एचडीएफसी बैंक के बारे में बात करें जो कि इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है, वहाँ पे जो है अगर आप न्यू कस्टमर हो तो दोस्तों फर्स्ट 24 आवर्स में आप 5000 रुपीज़ जो है वो यूपीआई ट्रांजैक्शन कर सकते हो। उसके बाद जब आपका फर्स्ट 24 आवर्स कंप्लीट हो जाएगा तो फिर आपका डेली ट्रांजैक्शन जो है वो एक लाख रुपए है। यानी स्टेट बैंक की तरह आप एचडीएफसी बैंक में भी डेली ट्रांजैक्शन कर सकते हो यूपीआई के थ्रू एक लाख रुपए। उसके बाद दोस्तों हम लोग आईसीआईसीआई बैंक के बारे में बात करें तो वहाँ का डेली UPI Transaction Limit जो है वो दस हज़ार रुपये है। अगर आप गूगल पे यूज़र हो तो आपका फिर पच्चीस हज़ार रुपये जो है वो डेली लिमिट बन जाता है यूपीआई ट्रांजैक्शन का। इसके अलावा दोस्तों एक्सिस बैंक का भी दोस्तों लिमिट जो है वो एक लाख रुपये ही है यूपीआई ट्रांजैक्शन का। यानी अगर आप एक्सिस बैंक के कस्टमर हो तो आप जो है डेली यूपीआई ट्रांजैक्शन के थ्रू जो है वो एक लाख रुपये आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में बात करें तो बैंक ऑफ बड़ौदा का भी डेली लिमिट जो है यूपीआई ट्रांजैक्शन का वो एक लाख रुपए है और एक बार में जो है सिंगल ट्रांजैक्शन में आप पच्चीस हज़ार रुपये जो है वो ट्रांजैक्शन कर सकते हो और डे का लिमिट जो है वो एक लाख रुपए है। यानी सिंगल ट्रांजैक्शन में आप पच्चीस हज़ार से ज़्यादा नहीं कर पाओगे और पूरा दिन का जो लिमिट है वो एक लाख रुपए ही है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग पंजाब नेशनल बैंक के बारे में बात करें तो पंजाब नेशनल बैंक का डेली UPI Transaction Limit जो है वो पचास हज़ार रुपये है। यानी एक दिन में आप यूपीआई के थ्रू जो है वो पचास हज़ार रुपये जो है वो ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ video को शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर ले ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम कहीं पे भी है तो दोस्तों आप मुझे वहां पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अपडेट मैं फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों जगह देता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ।